तो दोस्तों, होली की आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएँ। एक अच्छे जनवरी और ठीक ठाक फरवरी के बाद मार्च का महीना फंड से भरा हुआ शुरुआत हुई है। अमरीकी सरकार कोशिश कर रही है कि वो अपने बिटकॉइन बेचे। अमरीकी सरकार के पास कस्टडी में काफ़ी सारे बिटकॉइन हैं जिसके बारे में बात करेंगे कि वो क्यों बेच रहे हैं। बिटकॉइन ने अपना एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट ब्रेक किया है, जो हमारा ऑरेंज बॉक्स जो काफ़ी दिनों से सस्टेन कर रहा था, उसके बारे में बात करेंगे। बिटकॉइन हाल्विंग के काउंटडाउन के बारे में बात करेंगे, एसईसी की अगली हियरिंग के बारे में, जेरोम पॉवेल की स्पीच के बारे में, हमारी ट्रेडिंग बॉट के बारे में और भी बहुत सारी चीज़ें। मात्र 10 मिनट में आपका दिन का सर्वोत्तम सर्वश्रेष्ठ क्रिप्टो ज्ञान। वीडियो को अंत तक देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिए और यदि आप चैनल से नहीं जुड़े हुए हैं तो आपको केवल एक चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना है ताकि आपको ये वीडियो समय पर प्राप्त हो सके। फटाफट से without wasting any time four hourly time frame पर प्राइस का जो एक्शन है, जैसा आपने मेरी आखिरी वीडियो में देखा था, आई थिंक संडे को हमने लास्ट वीडियो बनाई थी, उस वीडियो में हमने आपको बताया था कि ऑरेंज बॉक्स के ऊपर उसके निचले मुहाने पे बिटकॉइन का प्राइस ऐसे तैराकी ले रहा है मानो वो उसे नीचे जाना चाहता है, राइट। कोई प्राइस जो है जितना सपोर्ट पर टाइम स्पेंड करेगा उतना उस सपोर्ट के ब्रेक होने का चांस है। संडे की वीडियो में हमने आपको मल्टीपल कारण बताए थे कि क्यों बिटकॉइन जो है मार्च के महीने में बुरा परफॉर्म कर सकता है। हमने आपको सात आठ कारण विस्तृत तौर पे बताए थे, उनमें से काफी सारे कारण पिछले 48 घंटे में प्ले हुए हैं, जिसके चलते बिटकॉइन का प्राइस हमारे इस ऑरेंज बॉक्स के निचले मुहाने को तोड़ते हुए अब जो है अपनी अगली सपोर्ट को टच कर रहा है। हमने आपको उस वीडियो में यह भी बताया था कि बीच में बीच में एक आधी बार जो है बुल्स ने प्रयास किया, बट ओवरऑल ऐसा लग रहा था कि बियर्स प्राइस को नीचे खींचना चाहते हैं और बियर्स जो है वो कोई और नहीं, मेरे आप जैसे लोग नहीं होते हैं, वो बड़ी इंस्टीट्यूशंस होती हैं जिनके पास ये सारी नॉलेज पहले से होती है। तो यहां पर जो है आप एटलीस्ट समय से पहले अवगत थे और आपको आगे का भी सूरत हाल बता दें, जैसा हमने आपको संडे की वीडियो में बताया था कि bitcoin low longer time frame पर हायर हाइज बना रहा है, तो नेचुरली अगला इंपॉर्टेंट जो कड़ी है हमारे लिए वो हमारे लिए पिछला रीसेंट लो बन जाता है, जो कि है इक्कीस सात सौ पचास। इक्कीस सात सौ के पचास पर हमारा रीसेंट साइकिल लो था, यानी अगर हम इस प्राइस से नीचे जाते हैं, इक्कीस हज़ार सात सौ से नीचे जाते हैं, तो हम हायर लोज बनाने की श्रृंखला को तोड़ देंगे। ये बहुत ही सिंपल नॉन टेक्निकल एक तरह से एनालिसिस है जो ये दर्शाता है कि प्राइस अगर ऊपर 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 जा रहा है तो इसका मतलब वो अपवर्ड ट्रेंड में है, बट अभी पिछले ऊपर को अगर उसने ब्रेक कर दिया नीचे की तरफ जाते हुए तो इसका मतलब हमारा वो अपवर्ड ट्रैजेक्टरी ब्रेक हो गया है। ये मैं बहुत ही सरल शब्दों में बताता हूं। और एक सबसे बड़ा catalyst, one of the catalyst ये है कि उनचास हजार बिटकॉइन जो कि एक बिलियन डॉलर के हैं, जो बिटकॉइन ने, जो यूएस की सरकार ने, माफ कीजिएगा, सीज किए थे from a dark net hack करीब 10 साल पहले। 10 साल पहले एक डार्क नेट जो कि खुफिया हैकर्स का जाल होता है, वहाँ से उन्होंने एक ये उनचास हज़ार बिटकॉइन सीज किए थे, जिसमें से 9,800 बिटकॉइन जिनकी वर्थ करीब 217 मिलियन डॉलर है, वो उन्होंने अपने किसी एक कॉइन बेस एक्सचेंज के एड्रेस पर भेजे हैं। तो इसका क्या तात्पर्य है? इसका सीधे शब्दों में तात्पर्य यह है कि यूएस सरकार अपने बिटकॉइन बेचने शुरू कर रही है। तो अगर उनकी मंशा यहाँ पर बिटकॉइन बेचने की है तो मैं आपको बहुत ही दुख भरे शब्दों में बताना चाहूँगा कि यूएस की गवर्नमेंट जो है one of the big custodian है, वो अगर ये बिटकॉइन बेचते हैं तो हम ये 21,700 को टूटता हुआ देखेंगे। आशा रहेगी कि वो ये बिटकॉइन बेचने के लिए नहीं बल्कि स्टेक करने के लिए या कुछ यील्ड फार्मिंग करने के लिए भेज रहे हैं, जो कि बहुत ही बेतुकी चीज़ है। <laughs> बड़ा कारण तो यही होगा कि वो बेचना चाहते हैं तभी वो एक्सचेंज में ट्रांसफर कर रहे हैं। मैं यहाँ पर एक मिनट बताना चाहूंगा अपनी ओवरऑल लॉन्ग टर्म मैंडेट पर, क्योंकि मैं बहुत समय से बोलता आ रहा हूं कि हमारा long term perspective extremely bullish है। हमारा मानना है कि जो ये हरे रंग का बॉक्स है, जो कि बिटकॉइन का हाल्विंग का वन ईयर काउंटडाउन है, उसके अंदर घुसते हुए हम जो है बड़ी रैली शुरू करेंगे और इस इस पूरे वन ईयर काउंटडाउन में हम बिटकॉइन को नए शिखर पर जाता हुआ देखेंगे। उसमें कुछ भी बदलाव नहीं आया है। अगर मैं आपको हमेशा जूम आउट करके दिखाना चाहता हूं कि हार्डली बिटकॉइन ने पिछले चार पांच हफ्तों में दो तीन रेड कैंडल्स देखी हैं और बड़ी बड़ी ग्रीन कैंडल्स देखी हैं। तो चीज़ें सीधी रेखा में ऊपर नहीं जाती हैं, जब जाती हैं तो वो बिटकॉइन की हाल्विंग के दौरान ही ऐसा जाता है। अदरवाइज हम इस समय वैसे भी प्री हाल्विंग साइकिल में है, इसको बेयर मार्केट भी बोल सकते हैं। तो चीज़ें जो हैं वो मेरे विचार से इस कैलेंडर ईयर में ठीक ठाक प्ले हो रही हैं, खासकर जो हमने जनवरी में बड़ा पंप देखा था उसके बाद हम बुरा परफॉर्म नहीं कर रहे हैं इतने बड़े बड़े फंड्स के बावजूद, क्योंकि एक बार अगर यूएस गवर्नमेंट बेचना शुरू करेगी दोस्तों तो बड़ी बड़ी इंस्टीट्यूशंस भी बेचना शुरू करेंगी। इतने बड़े फंड के बावजूद जो है बिटकॉइन पिछले फंड्स में बिटकॉइन सत्तर परसेंट गिरा था और अभी हाल फिलहाल में बिटकॉइन जो है सत्तर परसेंट अगर आप देखें तो वो तो खैर बहुत नीचे जाएगा, हार्डली मुश्किल से पच्चीस हज़ार से हम बाईस हज़ार पर आए हैं। तीन हज़ार डॉलर की गिरावट पूरे फरवरी मार्च में, मैं इसको बुरी गिरावट नहीं देखूंगा। मार्केट इतनी बुलिश है कि अभी वैसे हम जेरोम पावल की स्पीच के बारे में भी बात करेंगे, उन्होंने मार्केट की धज्जियां उड़ा दी हैं। स्टॉक मार्केट एक दिन में one of the biggest fall गिरा है। आपको केवल थोड़ा सा सब्र दराज रहना है कि हम जब हाल्विंग साइकिल में एंटर करेंगे तब आपको अपनी पोजीशंस टाइट रखनी है और एक साल में हमें अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। <clears throat> हम हो सकता है कि शायद, गारंटी किसी चीज़ की नहीं है, हम शायद 67,000 की अपने ऑल टाइम हाई को भी बिटकॉइन की हाल्विंग प्री काउंटडाउन में ब्रेक कर पाएं। तब तक चीज़ें आप बिल्कुल भी सरप्राइज नहीं होंगे, क्योंकि मैं आपको ये लगातार प्रिपेयर करता आ रहा हूं। इस तरह के डंप आप जरूर देखेंगे। ये स्टॉक मार्केट का डंप है जो कल जेरोम पावल की जो कांग्रेस के सामने टेस्टिमनी थी, जो उन्होंने स्पीच दी है यूएस के सेनेट्स के सामने, उसके दौरान उन्होंने जो शब्द यूज किए उसके चलते स्टॉक मार्केट ने एकदम दम तोड़ दिया। बड़ी गिरावट चार घंटे की one of the longest declining candles हमने यहां पर देखी है।
फेड ने केवल एक चीज बार बार दर्शाई है कि हम रेट हाइक्स को और एग्रेसिव रखेंगे, जितना आपने सोचा है उससे ज्यादा एग्रेसिव रखेंगे। अब तक मार्केट एक तरह से तैयारी कर रही थी कि रेट हाइक्स बंद होंगे, इसलिए स्टॉक मार्केट ऊपर जा रही थी, हर चीज पंप कर रही थी। बट अब उन्होंने कहा है, और इसी के चलते अगले रेट हाइक साइकिल में 50 बेसिस पॉइंट की हाइक होना एक तरह से क्लियर हो गया है, स्पष्ट हो गया है, और मार्केट को वो चीज पसंद नहीं है। अब यहां पर हम अपने सपोर्ट लेवल की बात करते हैं। अगर 21,700 ब्रेक होता है, आपका सवाल होगा कि आगे क्या होगा। आगे है 20,300 और 19,900। 21,700 ब्रेक नहीं होना चाहिए, पर जैसे मैंने कहा हमारे पास फेड की तरफ से, गवर्नमेंट की तरफ से सेलिंग अगर बढ़ जाती है तो 21,700 जरूर ब्रेक होगा। बात करते हैं हमारे यहाँ बॉट्स की। पांच हजार डॉलर्स का grid profit on twenty thousand की इन्वेस्टमेंट हम कर चुके हैं OKX पे। 1600 प्रॉफिट ऑन 5000 इन्वेस्टमेंट हम कर चुके हैं BYBIT पे। तो टोटल छियासठ सौ पैंतालीस डॉलर का हमारा प्रॉफिट यहाँ पर हम लोग बुक कर चुके हैं दोस्तों। ये हमने बिटकॉइन जब 25,000 गया था उससे 22,000 आने का सफर जो है हमने 3,000 डॉलर की गिरावट पर हमने ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट साढ़े छह हजार डॉलर का प्रॉफिट दर्ज किया है। यह है बॉट ट्रेडिंग की का, का ताकत। मेरे चैनल पर हमारे यहाँ पर इस टीम की स्ट्रैटेजी बहुत ही स्पष्ट है। जब बिटकॉइन वॉलेटाइल है, शॉर्ट टर्म बॉट्स के थ्रू बहुत सारा पैसा बनाओ, और जब बिटकॉइन ऊपर जाएगा हमारे बड़े बड़े बैग लॉन्ग टर्म के अलग से हैं, उसको हम हाथ नहीं लगाते हैं, चाहे मार्केट यहाँ पर 15,000 पर भी चला जाए, 15,000 पर गया भी है तब भी हमने उसको हाथ नहीं लगाया। केवल अपनी इन्वेस्टमेंट का एक अंश मात्र शॉर्ट टर्म में हम ट्रेड करके उसका फायदा उठाते हैं। यहाँ पर शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग की स्ट्रैटेजी क्या चेंज होगी वो भी सुन लीजिए। अगर 21,700 टूटता है तो हम अपनी बॉट्स पे जाके अपनी बॉट्स को क्लोज कर देंगे और नई बॉट की रेंज डिसाइड करेंगे, which will be obviously on the higher side 21,700, on the lower side वो हम डिसाइड करेंगे मार्केट में कैसा technical you know walk around होता है। फिलहाल हम तब तक अपनी बॉट क्लोज नहीं करेंगे जब तक प्राइस 21,700 तक नहीं जाता है, क्योंकि हमारी बॉट की रेंज जो है वो 22,200 से 24,800 है। 21,700 का मतलब हम 500 डॉलर का स्टॉप लॉस लेकर चल रहे हैं। बहुत ही स्पष्ट स्ट्रैटेजी है। अभी मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आप इसको स्ट्रैटेजी को खुद कैसे कॉपी पेस्ट कर सकते हैं बिना किसी मशक्कत के। बट यहाँ पर चीज़ें बहुत ही क्लियर हैं दोस्तों कि अभी हमारी ट्रेडिंग बॉट काम कर रही है। अगर आपको ट्यूटोरियल लेना है कि बॉट कैसे सेट कर सकते हैं तो वो भी लिंक ऊपर है। अगर आप इन एक्सचेंजेस पर अकाउंट बनाना चाहते हैं तो वो भी लिंक है, जिन पर बोनसेस भी आपको मिलेंगे और जिन पे आप आंख बंद करके जो है बॉट के ऊपर छोड़ सकते हैं लॉन्ग्स और शॉर्ट लेना, और बॉट आपको प्रॉफिट ला ला के देती रहेगी। 30-40% मंथली प्रॉफिट यहाँ पर बनाना ज्यादा मुश्किल नहीं है, प्रोवाइडेड मार्केट वॉलेटाइल रहे। साइडवेज मार्केट कभी प्रॉफिट नहीं देती है ट्रेडर्स को। यहाँ पर अगर हम बिटकॉइन की डोमिनेंस की बात करें तो जैसा हमने आपको बताया था कि अपनी इस रेजिस्टेंस पर आकर टकराकर नीचे जाती हुई अब दिखाई दे रही है। यहाँ पर एक फॉर्मेशन भी बन रहा है, अगर आप देखें तो यहाँ पर आप एक ट्रायंगल बना सकते हैं। मेरा मानना है कि बिटकॉइन की जो डोमिनेंस है वो यहाँ से इस ट्रायंगल के ब्रेक होने के बाद एक बड़ा मूव लेगी। अब वो मूव ऊपर या नीचे की तरफ होगा इसको हम देखेंगे, बट ये ट्रायंगल ब्रेक होना चाहिए। और अगर ये मूव ऊपर की तरफ रहता है तो हम चवालीस दशमलव चार तोड़ेंगे। वैसे मेरा बायस इस समय नीचे की तरफ जाने का है, क्योंकि मुझे लगता है कि इस फंड के चलते जो जब सरकार की तरफ से फंड आता है तो ऑल्ट कॉइन्स फिर ज़्यादा ब्लीड करते हैं कंपेयर टू बिटकॉइन। तो अगर ये डोमिनेंस गिरती है तो ऑल्ट कॉइन्स वर्स परफॉर्म करेंगे, सोलाना, एथेरियम, कार्डानो वगैरह वगैरह बुरा परफॉर्म करेंगे कंपेयर टू बिटकॉइन। बिटकॉइन भी नीचे जाएगा बट ऑल्ट कॉइन्स ज़्यादा नीचे जाएंगे। अब यहाँ पर एक पॉजिटिव न्यूज़ है कि ग्रे स्केल और एसईसी के बीच में जो केस चल रहा था वो ग्रे स्केल जीतने की कगार पर है। ये एक बड़ा ऐतिहासिक क्षण होगा मेरे विचार से, क्योंकि एसईसी ने अभी किसी भी क्रिप्टो को सिक्योरिटी प्रूव नहीं किया। उनका एक्सआरपी रिपल के साथ भी केस चल रहा है, बट कोई भी केस सरकार के अगेंस्ट जाना दर्शाएगा कि क्रिप्टो का फ्यूचर और ज़्यादा सुदृढ़ है और इस तरह के फंड से हमें कम फर्क पड़ेगा। दोस्तों आज आखिरी दिन है, कल अगर आप पचास डॉलर जीतना चाहते हैं तो सिंपल से सवाल का जवाब आप इस कमेंट में बता दीजिए। इक्कीस हज़ार सात सौ बहुत ही क्रिटिकल सपोर्ट लेवल है, उसके ब्रेक होने पर जैसे आपने देखा कि हम बीस हज़ार की टेरिटरी में चले जाएंगे। आपको लगता है कि ये फंड जो है ये इतना ज़्यादा खतरनाक है कि बिटकॉइन शायद इक्कीस सात सौ तोड़ के बीस हज़ार की रेंज में जाएगा, या आपको लगता है यहाँ से हम वापसी करने की कगार पर हैं? कमेंट करके बताइए और अपना यूएसडीटी या बीयूएसडी एड्रेस डालना मत भूलिए। आपको अगर पचास डॉलर कल अपने अकाउंट में ट्रांसफर चाहिए विजेता के तौर पे, तब तक अपना ख्याल रखिए दोस्तों। धन्यवाद, जय हिंद।